मेरे सब्सक्राइबर को ना मुझसे हमेशा ही कंप्लेंट रहती है कि मैं रेसिपी की डिटेल्स वीडियो क्यों नहीं बनाती, तो मैंने ये डिसाइड किया है कि अब से मुझसे जितना पॉसिबल होगा ना मैं लॉन्ग वीडियोस भी अपलोड किया करूँगी। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी मैदे में अजवाइन और नमक के साथ थोड़ा सा तेल डाला है, जिससे ना बाइंडिंग अच्छे से हो जाए, वो भी कुछ इस तरीके से। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से गूँथ लेना है, ठीक उसी तरह जैसे आप नॉर्मली रोटी के लिए आटा गूँथते हो। ध्यान रखें कि इस डो को ना ज़्यादा गीला ना होने दे, वरना क्या होगा, फ्राई करते समय ना ज़्यादा तेल सोख करेगी। अब इसे जितना पतला हो सके ना उतना पतला बेलना है। मैं नॉर्मली किचन प्लेटफॉर्म पर ही बेल रही हूँ, आप चाहे तो चकले पे भी बेल सकते हैं। अब आप ना इसे अपने पसंद के हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हो। मैंने यहाँ पे डायमंड शेप में काटा है। अब जैसे ही तेल एकदम से गर्म हो जाए ना, इसे डालकर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है। लगभग दो से तीन मिनट तो लग ही जाएंगे। आप देख सकते हो कितना क्रिस्पी बना है और इसे बनाने में ना आपको मैक्स टू मैक्स पंद्रह मिनट ही लगेंगे। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और कमेंट सेक्शन में मुझे ये ज़रूर बताना कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।
हाँ।